गिरकर वो हसता है, चोट खाकर वो खिल किलाता है, कहते हैं सब पागल उसे, पर वो तो एक जोकर है, ये दुनिया ना जाने की अंदर वो जोकर कितना रोता है। इनी लाइनों में सुदेश लहरी की पूरी जिंदगी समाई हुई है। परिवार से आते हैं। सुदेश ने कहा कि मेरे पास कई टॉफी हैं, आप इने खरीद लीजिए और बाद में इनी टॉफी से मुझे सम्मानित कर दीजिगा। सुदेश ने वो टॉफी 300 रुपे में बेज दी और उनसे घर का राशन खरीद लिया। सुदेश बताते हैं कि जब उन्हें कोई अपने घर पर बुलाय करता था तो वो उसके घर जाकर नाश्ता मुट्टी में भर कर अपने घर ले आते थे और अपने बच्चों का पेट भरते थे। सुदेश कहते हैं कि 35 साल की उम्र तक तो शायद उन्होंने कभी भर बेट खाना भी नहीं काया, वो भूक मार कर ही रातों को सो जाय करते थे। लेकिन सुदेश की महनत का नतीजा देखिए कि आज उन्होंने कपिल शर्मा, क्रशना अविशेक और भारती जैसे बड़े कॉमेडियन फिल्म लस्ट्री को दे दिये। कभी गरीबी में जीने वाले सुदेश के पास आज मुंबई और पंजाब सहीद कई शहरों में करोडो रुपे की प्रॉपर्टी है। सुदेश की इस काम्याभी को हमारा सलाम। आपको कैसी लगी सुदेश की एक कहानी हमें कमेंट में बताइए और भी जादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजेए।